Hello everyone, welcome back to my channel. जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी को एकादशी की बहुत सारी शुभकामनाएँ। तो आज हम करने वाले हैं एकादशी का श्रृंगार और मैं देने वाली हूँ आप लोगों के कुछ सवालों के जवाब। तो बहुत सारे सवाल जो है वो आ रहे हैं लगातार एक जैसे ही, तो वही मैं आज आप लोगों के साथ उनका आंसर बताने वाली हूँ, क्योंकि अलग से मैं वीडियो नहीं शूट कर पा रही हूँ, इसीलिए मैं श्रृंगार वीडियो में ही जो है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले तो एक सवाल बहुत ज़्यादा आ रहा है जो कि है आपके राधा कृष्ण जी की हाइट क्या है, वो कितने इंच के हैं। तो मेरे राधा कृष्ण जी जो हैं वो आठ इंच के हैं। राधा जी उनसे थोड़ी सी छोटी कह लीजिए या फिर मेरे ख्याल में तो इक्वली हैं, दोनों बराबर ही हैं। तो आठ इंच के जो हैं वो राधा कृष्ण जी हैं मेरे। दूसरा सवाल ये है कि मेरी जो माता रानी हैं वो कितनी इंच की हैं। तो मेरी माता रानी जो हैं वो दस इंच की हैं। और काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि वो मार्बल की हैं क्या, वो कैसी हैं। तो जी नहीं, वो मार्बल की नहीं है, वो पीओपी वाला जो मटेरियल आता है, तो पीओपी या फिर फाइबर जो आता है, आपने काफ़ी सारी मूर्तियाँ देखी होंगी, वो उसी मटेरियल में है। तो माता रानी मेरी मार्बल की नहीं है। दूसरी चीज़, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि उनका प्राइस क्या है। तो जब मैंने मेरी माता रानी ली थी तब I think मैंने वो ग्यारह सौ की रेंज में ली थी और मुझे लिए हुए हो गए चार साल। जब मेरी शादी हुई थी तब मैंने वो, जब मैं आई थी मुंबई तभी मैंने जो है वो माता रानी ली थी मेरी, और एक गिफ्ट शॉप जो थी वहाँ से मैंने ली थी। तो काफ़ी लोग पूछते हैं एड्रेस दे दीजिए, तो देखिए कभी-कभी हम ऐसे ही रैंडमली किसी भी शॉप पे चले जाते हैं और हमें कुछ समझ में आ जाता है तो हम वहाँ से ले लेते हैं। लेकिन तब ना तो मैं यूट्यूब चैनल चलाती थी, तो इस मतलब मेरे को याद रहे कि पर्टिकुलर कि मैंने किस शॉप से लिया है, तो मुझे ऐसा कुछ नहीं है। मैंने बस एक गोरेगांव में एक शॉप थी, गिफ्ट शॉप थी, वहीं से मैंने माता रानी ली थी, जो कि मुझे शायद ग्यारह सौ रुपये की रेंज में मिली थी। तो आप लोग भी चाहें अगर लेना चाहें तो ग्यारह सौ की रेंज में, या अब चार साल हो गए तो थोड़ी और हो सकता है महंगी हो गई हो, बाकी शहर शहर पे डिपेंड करता है। मुंबई थोड़ा एक्सपेंसिव है तो यहाँ चीज़ें थोड़ी सी महंगी मिलती हैं, तो हो सकता है आपको सस्ती भी मिल जाए, तो आप जो है वो देख लीजिएगा। और बाकी तो मेरे पास वो चार साल से हैं ही, बहुत अच्छे से मैं उनको कभी-कभी नवरात्रि वगैरह में स्नान भी करा देती हूँ, तो मेरी एकदम ठीक है। मार्बल की जो है वो एक्सपेंसिव आती हैं काफ़ी, I think मेरे ख्याल में इतनी बड़ी छः सात हज़ार से कम की तो आपको नहीं मिलेंगी, ज़्यादा की भी हो सकती हैं दस इंच में। तो वो जो है, एक सवाल आ रहा है कि मेरे घर पे जो मेरी माता रानी हैं जो मैंने अपना मम्मी वाले घर का बरेली की जो मैंने श्रृंगार शेयर किया था लास्ट नवरात्रि में, वो माता रानी कितने की है, कितने इंच की है तो वो वाली जो माता रानी है, वो डेढ़ फुट की माता रानी है और वो मार्बल के मतलब आप जो कहेंगे मकराना पत्थर या वो सब में नहीं है, वो पत्थर की हैं, लेकिन वो मकराना पत्थर या कोई भी बहुत एक्सपेंसिव पत्थर की नहीं है। तो जब वो माता रानी हमारे घर आई थी, वो एक्चुअली मेरी नानी ने हम लोगों को दी थी, जब भी हमारा गृह प्रवेश हुआ था तब तो वो माता रानी हम लोग ही लेकर आए थे, तब हमें वो पाँच हज़ार रुपये में मिली थी, मैं आपको बता रही हूँ सन 2012 की बात। तो सन 2012 में वो हमारे घर आई थी और वो तब हमें पाँच हज़ार की मिली थी और उसके कुछ साल बाद ही, दो तीन साल के बाद ही मेरी मासी ने भी उतनी बड़ी माता रानी ली थी, पर वो उन्हें लगभग ग्यारह हज़ार की पड़ी थी। तो लकीली हमें वो पाँच हज़ार रुपये में मिल गई थी। I don't know कैसे, पर यह भी चमत्कार होता है, पर वो हमें उतने सस्ते में मिल गई थी और उस रेंज में अब इतनी बड़ी माता रानी मुश्किल है बहुत ज़्यादा मिल पाना। तो वो माता रानी जो है वो इस रेंज में है। तो मैंने आपको अधिकतर जो है वो सारी जानकारी दे ही दी है। बराबर एक ही क्वेश्चन हर मतलब मेरी वीडियो के कमेंट में मुझे मिलता ही है, तो मैंने सोचा आप लोगों को रिप्लाई देने से अलग अलग बेटर है, मैं एक वीडियो में आपको बता देती हूँ। एक मेरी सब्सक्राइबर हैं, वो मुझे बार बार कमेंट करके ये पूछ रही हैं कि मैं लड्डू गोपाल जी की सेवा कैसे करें ये बताऊँ। तो मैंने पूरा वीडियो डाल रखा है, आप लोग चेक कर सकते हैं। मैंने मॉर्निंग से इवनिंग तक का रूटीन डाल रखा है। I think morning routine अलग से भी डाल रखा है, नाइट रूटीन अलग से भी डाल रखा है। तो आप वो लोग, वो वीडियो जो है वो आप लोग देख सकते हैं और आपको समझ में आ जाएगा कि लड्डू गोपाल जी की सेवा हमें कैसे करनी है। और ऐसा कुछ नहीं होता है कि चार नंबर के लड्डू गोपाल जी हैं तो हमें उनकी सेवा अलग करनी है और बड़े लड्डू गोपाल जी हैं तो हमें उनकी सेवा अलग करनी है। जैसे मैं केशव की सेवा करती हूँ वैसे ही मैं लड्डू और माधव की भी सेवा करती हूँ, तो उसमें कुछ भी अलग नहीं होता है। तो आपके पास छोटे लड्डू गोपाल जी हैं तो आप भी सेम वैसे ही सेवा करिए जैसे कि मैं केशव की कर रही हूँ या लड्डू और माधव की कर रही हूँ या जैसे आपसे हो सकती है। पर हाँ, रूटीन जो है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है, तो आप वो वाला वीडियो जो है वो चेकआउट कर लीजिएगा। और आज जो है वो मैंने केशव की जो पगड़ी बनाई है ना, आप लोग यकीन नहीं मानेंगे, मुझे आधे घंटे से भी ज़्यादा लगा पगड़ी बनाने में। और उसके बाद जो है मैंने दो तरीके की पगड़ी ट्राई करी, कभी वो पगड़ी बनी नहीं रही थी, मैं थक गई बुरी तरीके से। और मतलब ऑल पिन्स जो है वो टेढ़ी टेढ़ी हो गई हैं, सेफ्टी पिन घुस ही नहीं रही है, पता नहीं क्या ही हुआ है। तो एक बारी मैंने कुछ अलग तरीके से बनाने की कोशिश किया, सेकंड टाइम मैंने ट्राई किया ये वाइट वाला जो दुपट्टा है, इसमें मैंने नीचे लास्ट में जो है वो नॉट लगा के जो मैं ऊपर कलंगी की तरह बनाती हूँ वैसे बनाने का ट्राई किया। आप यकीन नहीं मानेंगे मेरी ऑल पिन्स टेढ़ी हो गई हैं और सेफ्टी पिन घुस ही नहीं रहा है। मतलब मैं इतना फ्रस्ट्रेट हो गई बनाते बनाते, मैं झीक गई। फिर मैंने सोचा कि शायद नहीं चाह रहे होंगे बनवाना, क्या ही है मुझे नहीं पता। फिर मैंने ये वाला जो पगड़ी बनाया है, आप मतलब मानिए ये मुझे पाँच से सात मिनट में ये पगड़ी बन के एकदम तैयार हो गई है। और जो है वो ऑल पिन भी एक बारी में फिट हो गया, सेफ्टी पिन भी एक बारी में लग गया। और इससे पहले दो बार जो मैंने पगड़ी का स्टाइल ट्राई किया था, बिल्कुल भी वो नहीं बन पा रहा था। पता नहीं क्या ही हो रहा था कि को नहीं बनवानी थी शायद वैसी पगड़ी या यही जाने इनकी लीला, पर इन्होंने मुझे बुरी तरीके से थका दिया। फाइनली मैंने ये वाली पगड़ी इनके बनाई है। काफ़ी बड़ी पगड़ी बनी है, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा बड़ी पगड़ी लग रही है। तो ये वाला मेरे पास एक नेकलेस है जो कि मैंने काफ़ी टाइम से यूज़ नहीं किया है, पहनाया नहीं है इन्हें। तो ये मैं जो है वो मैं पग में डेकोरेट कर रही हूँ। I think first time इससे पहले मैंने कभी भी इस तरीके से ये नेकलेस का यूज़ नहीं किया है। तो क्योंकि सर पे ऐसे डेकोरेट करने के लिए जंक ज्वेलरी में मतलब ये ऑक्सीडाइज ज्वेलरी में कुछ भी अलग से और नहीं था, बड़े ही नेकलेस थे। तो मैंने यही वाला जो है वो लगा दिया और ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैंने इसको उल्टा करके लगाया है मतलब जो मिडल का पेंडेंट आप देख रहे हैं वो ऊपर की साइड में, वो मैंने उल्टा कर दिया है तभी ये, वरना उसमें जो लटकन थी वो अच्छी नहीं लग रही थी, काफ़ी अजीब सा दिख रहा था। तो मैंने इसको ऑपोजिट करके लगा दिया है, जो कि बहुत अच्छा लग रहा है। और श्रृंगार जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो ही चुका है। तो आशा करती हूँ आपको आज का श्रृंगार जो है वो पसंद आया होगा। और मैंने बहुत सारे सवालों के जवाब भी दे दिए हैं, तो मैं अब इस तरीके से ही श्रृंगार वीडियो में आप लोगों के सवालों के जवाब दे दिया करूँगी। आपके जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बस आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। I hope video पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मुझे आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है shalinishuklasania। मैं आपको मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।